ये akashvani है। अब आप चंद्रिका जोशी से समाचार सुनिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर अब से कुछ ही देर बाद लोकसभा में जवाब देंगे। वे कल राज्यसभा में भी धन्यवाद प्रस्ताव पर जवाब देंगे। इस बीच संसद के दोनों सदनों में आज धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा फिर से जारी हुई। लोकसभा में समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव ने कहा कि वर्तमान सरकार के पास पूर्ण बहुमत नहीं है और वह इंडिया गठबंधन की जीत है। शिरोमणि अकाली दल की हरसिमरत कौर बादल ने किसानों के मुद्दों का समाधान किए जाने की मांग की। कांग्रेस के गौरव गोगोई ने असम में बाढ़ का मुद्दा उठाते हुए केंद्र सरकार से राज्य में राहत अभियान के लिए राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के दल को भेजने का आग्रह किया। भाजपा के संतोष पांडे ने विपक्ष के नेता राहुल गांधी की कल कथित तौर पर एक समुदाय विशेष पर की गई टिप्पणी पर आपत्ति जताई। भाजपा के सौमित्र खान ने पश्चिम बंगाल के भाजपा कार्यकर्ताओं और महिलाओं पर कथित अत्याचार का मुद्दा उठाया। भाजपा के ही अजय भट्ट ने आरोप लगाया कि कांग्रेस संविधान को कमजोर कर रही है। उधर राज्यसभा में असम गण परिषद के वीरेंद्र प्रसाद वैश्य ने असम के छह समुदायों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने का मुद्दा उठाया। भाजपा सांसद अशोक राव चौहान ने कहा कि चुनाव के दौरान एक गलत धारणा स्थापित की गई कि उनकी पार्टी संविधान को बदलने का इरादा रखती है। कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने आरोप लगाया कि देश में महंगाई रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाया गया है। टीएमसी सांसद मोहम्मद नदीमुल हक ने मांग की कि सरकार को केंद्रीय योजनाओं के अंतर्गत पश्चिम बंगाल को जारी की गई धनराशि का एक श्वेत पत्र प्रकाशित करना चाहिए। डीएमके सदस्य केपी विल्सन ने कहा कि नीट आधारित परीक्षा प्रणाली समाज के गरीबों और वंचित वर्गों के खिलाफ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए सांसदों से संसद के नियमों का पालन करने, संसदीय लोकतंत्र के सिद्धांतों के अनुरूप चलने और अच्छा व्यवहार करने का आग्रह किया है। नई सरकार के गठन के बाद नई दिल्ली में एनडीए संसदीय दल की पहली बैठक में प्रधानमंत्री ने ये बात कही। संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने बताया कि प्रधानमंत्री ने एनडीए के सभी सांसदों से अच्छा आचरण करने को कहा है।
खनन मंत्री जी किशन रेड्डी और राज्य मंत्री सतीश चंद्र दुबे ने आज दिल्ली के शास्त्री भवन में जिला खनिज फाउंडेशन डीएमएफ दीर्घा का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना के अंतर्गत बने स्वयं सेवा सहायता समूहों के उत्पादों की प्रदर्शनी इस दीर्घा में लगाई गई है। श्री रेड्डी ने स्वयं सहायता समूहों द्वारा निर्मित स्वदेशी वस्तुओं की सराहना की और कहा कि ये पहल प्रधानमंत्री modi के दृष्टिकोण के अनुरूप है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने आज न्यायपालिका के आधारभूत सिद्धांतों के रूप में न्याय और समानता पर जोर दिया है। दिल्ली में एक समारोह में मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि एक अदालत केवल ईंट पत्थरों से नहीं, बल्कि लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं से बनती है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई ने मुंबई स्थित एक और पासपोर्ट एजेंट के निवास पर कल एक बार फिर तलाशी ली है। तलाशी के दौरान एक करोड़ उनसठ लाख रुपए नकद और अन्य संदिग्ध दस्तावेज तथा डिजिटल साक्ष्य मिले हैं। इससे पहले सीबीआई ने मुंबई क्षेत्र के अंतर्गत पासपोर्ट सेवा केंद्रों में तैनात पासपोर्ट सहायकों और वरिष्ठ सहायकों सहित बत्तीस अधिकारियों के खिलाफ बारह मामले दर्ज किए। दक्षिण पश्चिम मानसून देश के सभी हिस्सों में पहुंच गया है। मानसून ने पूर्व निर्धारित समय से छह दिन पहले ही देश में दस्तक दे दी है। मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून राजस्थान, हरियाणा और पंजाब के बाकी हिस्सों में भी पहुंच गया है। मौसम विभाग ने उत्तराखंड, असम और मेघालय में आज बहुत तेज बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।